माता पिता के लिए ज़रूरी बातें। दो साल से बड़े बच्चों के सामने कपड़े ना बदलें। कभी भी अपनी बेटी या बेटे को मज़ाक में भी किसी की पत्नी या पति कहकर संबोधित ना होने दें। अपनी बेटे या बेटी को चेतावनी दें कि वह किसी की गोद में कभी ना बैठे, चाहे फिर वह कोई भी हो। अपने बच्चे को किसी के भी घर अकेले ना जाने दें। जब भी बच्चे अपने दोस्तों के साथ बाहर जाते हैं तो पता करें कि वह किस तरह के खेल खेलते हैं। समय समय पर अपने बच्चे की ब्राउजिंग हिस्ट्री चेक करते रहें। इससे आपको पता चलेगा कि वो क्या देखते हैं और उनकी क्या मंशा है। आपकी प्रत्येक संतान को कम से कम तीन फ़ोन नंबर स्मरण होने चाहिए और आपको भी। परिवार के साथ मिल बैठकर भोजन करने का प्रयास करें और भोजन करते समय मोबाइल और टीवी बंद कर दें। इससे आप खाने में ज़्यादा ध्यान केंद्रित कर पाएँगे। अपनी संतानों को बॉलीवुड की कचरा फ़िल्मों से बचा कर रखें और प्रेरणादायक और मोटिवेशनल फ़िल्में ही दिखाएँ। जंक फ़ूड और फास्ट फ़ूड से जितना हो सके उतना बचें, क्योंकि इससे सिर्फ़ पेट भरता है, पोषण नहीं मिलता। अपनी संतानों के मन में किसी भी प्रकार के नशे, गुटखा, तंबाकू, बीड़ी, सिगरेट और दारू के विरुद्ध चेतना उत्पन्न करें तथा उसे विकसित करने का प्रयास करें। अपने घर पर एक हथियार अवश्य रखें और उसे चलाने का निरंतर हवा में अकेले प्रयास करते रहें ताकि विपत्ति के समय प्रयोग कर सकें, जैसे लाठी, हॉकी, गुप्ती, तलवार, भाला, त्रिशूल व बंदूक, पिस्तौल, लाइसेंस के साथ। जब भी परिवार व समाज के किसी कार्यक्रम में जाएँ तो अपनी संतानों को भी साथ लेकर जाएँ। इससे उनका मानसिक विकास सशक्त होगा, वो एक्टिव बनेंगे। प्रातःकाल पाँच से साढ़े पाँच बजे उठ जाएँ और रात्रि को दस बजे तक सोने का नियम बनाएँ। सोने से पहले आधा गिलास पानी अवश्य पिएँ। इससे हार्ट अटैक होने की संभावना बहुत हद तक घटती है। बेटियों का विवाह 21 से 25 और बेटों का विवाह 25 से 29 वर्ष की आयु तक हर स्थिति में हो जाना चाहिए। फ्लैट न लेकर ज़मीन खरीदें और उस पर अपना घर बनाएँ, वरना आपकी संतानों का भविष्य पिंजरे के पंछी की तरह हो जाएगा, वो कैद होकर रह जाएँगी। नई युवा पीढ़ी को कम से कम तीन संतानों को जन्म देने के लिए प्रेरित करें। गाँव से नाता जोड़कर रखें और गाँव की पैतृक संपत्ति और वहाँ के लोगों से नाता जोड़कर रखें। अपनी संतानों को अपने धर्म की शिक्षा अवश्य दें और उनके मानसिक व शारीरिक विकास पर अवश्य ध्यान दें। होली, दीपावली, विजयादशमी, नवरात्रि, मकर संक्रांति, जन्माष्टमी, रामनवमी आदि जितने भी त्योहार आएँ, उन्हें ऑफ़िस कार्य से छुट्टी लेकर सपरिवार मनाएँ। यदि आपकी कोई एक संतान पढ़ाई में असक्षम है तो उसको कोई भी हुनर या स्किल वाला ज्ञान ज़रूर दें।
आपको हमारी ये जानकारी कैसी लगी और कौन सी जानकारी सबसे अच्छी लगी, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और ऐसी ही वीडियो सुनने के लिए हमारे चैनल को।